नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। भारत के महान क्रिकेटर sachin tendulkar ने अपने करियर में कई बार गेंदबाजों की धुनाई करते हुए सुर्खियां बनाई हैं। महान स्पिनर शेन वॉर्न ने तो उन्नीस की सीरीज के बाद यहां तक कह दिया था कि सचिन न सिर्फ मैदान में बल्कि उनके सपने में भी आकर उन्हें छक्के मारते हैं। बड़े-बड़े गेंदबाजों को सचिन के रौद्र रूप का सामना करना पड़ा है, लेकिन अब ये बात पुरानी हो चुकी है। अब sachin tendulkar के बेटे arjun tendulkar भी क्रिकेटर बनने की ओर अग्रसर हैं, लेकिन सचिन के उलट अर्जुन ने तेज गेंदबाजी चुनी, वो बॉलिंग ऑलराउंडर बनना चाहते हैं, लेकिन लगता है अभी दिल्ली दूर है। आप सोच रहे होंगे कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, चलिए आपको पूरा वाक्य बताते हैं। मुंबई इंडियंस के धुरंधर बल्लेबाज suryakumar yadav ने हाल ही में इंडियन प्रीमियर लीग के तेरहवें सीजन में शानदार प्रदर्शन किया था और अब उसी फॉर्म के साथ वो Syed Mushtaq Ali T twenty tournament में भी खेलने को तैयार हैं। दस जनवरी दो हज़ार इक्कीस से Syed Mushtaq Ali T twenty tournament खेला जाने वाला है और इसके एक practice match में suryakumar yadav ने अपने बल्ले से खूब चौके छक्के बरसाए। सूर्यकुमार ने सैंतालीस गेंदों पर एक सौ बीस रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली। आप सोच रहे होंगे कि इससे arjun tendulkar का क्या लेना देना लेना देना है, क्योंकि इस अभ्यास मैच में मास्टर ब्लास्टर sachin tendulkar के बेटे arjun tendulkar भी खेल रहे थे और suryakumar yadav ने उनकी गेंदबाजी में मैच के दौरान बखिया उधेड़ कर रख दी और तो और एक ओवर में इक्कीस रन तक कूट डाले थे। आईपीएल में suryakumar yadav के प्रदर्शन को देखते हुए वो ऑस्ट्रेलिया दौरे के लिए टी ट्वेंटी टीम का हिस्सा बनेंगी, ऐसी सबको उम्मीद थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और इसको लेकर काफी विवाद भी हुआ था। Syed Mushtaq Ali T twenty tournament के practice match में suryakumar yadav ने एक बार फिर ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की है। सूर्यकुमार नंबर तीन पर बल्लेबाजी करने आए और विरोधी टीम के किसी भी गेंदबाज को नहीं छोड़ा। arjun tendulkar के एक ओवर में उन्होंने छह, चार, दो, चार, चार और एक रन बटोरते हुए कुल इक्कीस रन ठोके। लेफ्ट आर्म तेज गेंदबाज arjun tendulkar ने इस ओवर के अलावा मैच में ठीक-ठाक गेंदबाजी की। अर्जुन ने अपने खाते में चार ओवर में तैंतीस रन खर्च कर एक विकेट लिया, जिसका मतलब अगर इक्कीस रन वाले ओवर को निकाल दें तो उन्होंने तीन ओवर में बारह रन खर्चे। suryakumar yadav की बात करें तो उन्होंने इस पारी के दौरान दस चौके और नौ छक्के लगाए। suryakumar yadav ने दो सौ पचपन की strike-rate से ये बल्लेबाजी की। suryakumar yadav ने एक और ताबड़तोड़ पारी खेलकर अपनी दावेदारी एक बार फिर जाहिर की है। अब देखना है Syed Mushtaq Ali T twenty tournament में वो कैसा प्रदर्शन करते हैं। वहीं नजरें arjun tendulkar पर भी रहेंगी। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम स्पोर्ट्स अपडेट के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।